में देख सकते हुए कि मैंने भी हर्मोनियम ठीक करने से जबाई है दोस्तों आज मैं आपको यूटूबर आपने देखा होगा कई बार बजाते बजाते ना कई बार कोई सूर पीपी सब बोलना चुरू हो जाता अब तो नहीं हो रहा जैसे यह बजाते बजाते हैं ऐसे तो दोस्तों आज मैं इसको ठीक करने का तरीका बजाओंगा कि यह नहीं की थोड़ी सी प्रावलम ही और हर्मोनिम उठा के खारीगर के पास लेज़ के चले जाएं आप इसे ठीक भी कर सकते हैं घर में तो ठीक करने का तरीका क्या है दोस्तों यह जो फट्टी होती है यहां लगी होती है यह ऐसे होती पैक और यह कुछ ऐसे होती है और यह फट्टी इसको पर ऐसे लगी होती है अब आपको मोटा मोटा बता रहा हूं और आप गर में पूरा अच्छी तरह कर सकते और यहां दो नट लगे होते हैं इस दोस्तों मैं पीपी सी अलग से आती तो क्या करना है दोस्तों आपने यहां से ऐसे निकाल लेना इसको आपने कुछ नहीं करना यह जो दिख रहे हैं यह दूल मिटी जमी यह नहीं यह यह आपने चाकू लेना जो हम आम तर सोई में सब्जी काटने के लिए यूज करते हैं और उसको ऐसे कि इस पत्ते के उपर ऐसे रगता है कि इसमें से आपको कचरा नजर आ रहा होगा कि जो कि हर्मोनियम में अलग से आवाज बनती है पीपीपी करना शुरू कर देता है और इसको फूक मार के हाथ से ऐसे कपड़े पे पेंट पे या कोई कपड़े पे करके साफ कर दिया और मैं दोस्तों के बाद यashauna को फूक मारना ऐसे को और मस्तवियोत दिकाई देरी होगी फिर खूक मारना आपने मिटी करने का तरीका है अब दोस्तों को लगाना कैसे कई बढ़िक लगने कि बाद भी लोग उसे लगता नहीं कुछ नहीं करना यह कप्लर को डाउन कर देना और इसको यहां लगा देना इसके सीध में और इसके बाद रमन भाई तार्च दिखाए दोस्तों यह चीज उठ गई है अब देखना कहा है यहां पर एक सिस्टम होता है चाकू को आपको यह अंदर से दिखाई दे रहा होगा य पाजी तुस्य अदर दहाओ तौर्च दहाओ ऐसे दोस्तों को यह जो यह रीड नजर आ रही जहां पर यह चाकू का कोना जा रहा है यह यह जो यह जो रीड है यह जो नीचे डाउन गई है इसको दिखा दिखा और और यार इधर करना भाई इधर फूदर से ट्लाइट द और डाउन में दिखा यह देखो दोस्तों जहां मेरा चाकू का नोक है ऐसे खायदा नहीं है ना शैंपी और दोस्ता पाजिक कैमरा हो और लाइट और करें ऐस फोन दी करो में चीज तो दिखाना जोगी है दोस्तों आपको यह पत्ती सी नजर आ रही है आपको यह जहां पर मेरा यह दिख चाकू दिख रहा है आपको चाकू का नोक यहां से अंदर गया और यह आपको यह चीज उठानी है यह इसका इसके सीध में जो जा रहा है यह चाकू यहां डालके इसके अंदर डाउन में गई यह चीज इसको डाउन में कर देना है और यह इसके उपर ऐसे फिट हो जएगा मैं द्वारा समझा रहा हूं यह निकल गया ठीक है अंशुल कैमरे को बढ़ा कर वो नजर आने चेंदर से इसको अंदर से उठाना ऐसे इसको पूरा निया रहा है इसको ठाकर रखना है फिर इसके बाद इसको ठाकर इसके उपर फिट कर देना अभी फिट नहीं हुआ क्योंकि अभी पीछे से ही खराब हुआ पड़ा देखो लगाने से पहले कि स्कीम क्या है कि सबसे पहले इस फीज को फिट करने से पहले की पोग यदर दिखा अ यह छेद में यह की लानी की लिए आपको श्म कुल है यह की इससे होता है अब यह इधर लग गई किया अब यह उब हुज़ा अपक्पर उब्र doomed उठा हुआ है आपको यह जो यह जो आपको दिखाई देरें जांद करने यह के यह कील्वोड दाउन है इसको उठा के इसके उपर रखना है ऐसे अब इसके पर सेट आगी यह चीज को सेट कर देना है अगर आपको नहीं दिखाई देता तो मैं आपको दुबारा रपीट करके दुखा रहा हूं कि दोस्तों जब यह साफ सफाई करने के बाद क्या होगा यह देखो एक तो यह है कपलर का यह हुक यह और एक यह डाउन वाला है अगर मैं यह कपलर डाउन कर देता हूं यह हुक जादा नीचे चल देगी देखा यह वाला जो कपलर का अगर इसको मैं डाउन कर दूंगा अगर यह उठाता हूं तो यह हुक उपर उड़ जाएगी य यह वाली यह वाली हो कुपर उन्दर चले आइए आपने करना क्या यह जो यह जो हो कहना इसके ऊपर सेट नहीं है इसके कि इसके उपर सेट करना है इसके उपर मतलब कि यह ऐसे से आई यह ऐसे ऐसे सेट आई यह ठीक है दोस्तों कोई नुक्षा बताता नहीं है पर जरूरी यह यह उताना आपने करना क्या है यह कपलर को पहले ऐसे उठा देने लगाने से पहले इसके बाद ये पती को सीध में ऐसे फिट कर देना है अभी फिट नहीं हुआ अभी भी अब हो गया अभी यहां पर उठा हुआ है अब दोस्तों करना क्या है कि यह जो पती इसके नीचे जो गिर गई है ऐसे चाकू को इसके नीचे गुसाना गुसा दिया गुसा के इसको उपर उठा दिना दिग्या है अंशुल अंदर रिखा और हां हां यह जो यह वाली जो चीज है इसके उपर लानी है और इसको ऐसे डाउन में सेट कर दिना अब यह सेट आ लिए अब मैं किसी और बिटन पर करता हूं जैसे की माल लो खराब हो गए यह वाला सुर्फ बोलता है ऐसे अलग-अलग भैयानक सी आवाज आती है इसको ऐसे उठाना है इसको ऐसे निकाल देना अब करो यहाँ गंदी की जमिगी हूई बहुत सारी चाकू से इसको ऐसे फैर देना है कि साफ कर देना है यहाँ दखा हो या भी तका फसा हुआ है इस पर फूक मार के अच्शी तरह साफ कर देना हा 너무 ब्तमार कैसे थोड़ा सा इसको खूरद्रा करना है यहां फसा हुआ है सौक करना है अ अध्यूसर यह जो फोग मारी चलके यह गंधी धिखाई देरी सब्सक्राइधी चूड़ती यह साफ करना है इसके बाद यह जो चीज है यह जो आपको रॉड दिख रही है यह और नीचे परमने चली जी वाली जो रोड हई इसको इसको फसाना इसको इसको यहाँ पर ऐसे डाल के अई sink कर के अब क्या सो इसके नीचे देखना अब यही पती है यहाँ गरी भी है यह वाले पती यहाँ गरी वह है यह यह पत्ती यह एकट है इसको थोड़ा सा ऐसे उठा देना और इसके उपर करतेनी hm अधाली डोस the स Iggy तिर्फ तकीो थीक करने और यह जो पिन जी इसके सब्सक्रेट होता है अब दोस्तों कई बर क्या होते कि अगने बजाते बजाते यह जो पिन होती है यह उपर उठरे रगाती तो इसको में शाह ऐसे दबा कर रखने की जिससे की हर्मोनियम का बैलेंस रहे कई बजने शूरू हो जाते हैं आपने कभी हर्मोनियम की सफाई करनी है यहाँ पे जैसे की ब्रश आता है पेंट करने वालों अबश्रो जैसे कि मैंने अब कपड़ा लियाущие इसको ऐसे कर साफ करणी है करना दिक्कत खड़ी हो जाती है आप precious नी अग्स प्रश लेने ऐसे साफ कर देना और यह जो पेज मूझ दीले ना दोस्तों पेज कर दाइसे स्वाइब करने तो सेट आजएगा यह कपलर फिर डाउन जार देना अब इसको बढ़ा कर देखो अब कहीं भी सुर्णी मलब फीपी बीपी निवजेगा अजर दूस्तों कभी हर्मोनियम गद्दगी उड़ती दिखाई दे तो हमेशा यहां फूक मार देना चाहिए यहां कि देखो इसमें कितनी गंजी की निकल रही है अच्छी तर मार फूंद देखो कितना दूर मिटी उड़ रहा है तो ऐसे हर्मोनियम की सफाई की जाती है और ऐसे हर्मोनियम रिपेर गया जाता है दोस्तों में दुवारा रिपीट करता हूं जैसे कि यह इसे बोलते कपलर एक दो तीन चार पांच छे साथ आड़े ज्यारा बारा तेरह चोदा पंद्रह सोला सारा अठारा उननीस वीस इकिस वाइस देई चौई पच्चिश अभी सा अगर आप इसको बजार में खरीदे जाओगी तो आपको 6000 का मिलेगा जैसे कि मैं यह बटन दबारा तो इसकी कीमत होती है इसका फाइदा ही होता कि हर्मोनियम डबल बसता है अगर यह नहीं होगा सब्सक्राइब कर अफ़ी तो आप इसको कसना करते हैं आप आको शुषाज इकाहिञा यह है definitely नटला कि नट लगा इसका रवन भाई एथे भी नट ला दो फिर आपने ये फट्टी को यहां सेट कर देना ऐसे हाँ पई आलो पेज को से लो कास के दिखाओ तो अधोस्तों कभी भी ध्यान रखने की दो दो पेज को सब्सक्राइब का यह कि दोस्तों ध्यान रखने से इसको ज्यादा न ही इसको जब Cash कम बटन पेज जबार आजेगा तो बटन आपस में से जह जएंगा अ 2 5 सी आप जाओ ना वहाँ नहीं हर्मोन बजने में बहुत दिक्कत होगी लेगा Haynes और इसको ज्यादा निदिक्कत होगी शेंपी कस अगले वीडियो में आपको मैं कोशिश करूँगा कि हर्मोनियूम कैसे करते हैं अब उसके लिए में को पूरा हर्मोनियूम खोलना पड़ेगा दोस्तों क्या होता कि जैसे कि मैंने भी सारा खोला तो यहां पर आपको दोनट दिखाई दे रहे हैं एक नट यहां और एक यहां कि इसको खोल के फिर यह सारा बक्सा पहार आजेगा कि इसके अंदर मतलव पीतल की रीड होती है फिर उनको अपना जो जैसे गिटार ट्यूनर एप होती है दौनी मापक यह अंतर भूगते से त्यूनर को उसके ग्रीन लाइट तक उसको रगड़ रगड़ के मलव ट्यून हर्मोनियम त्यून होता है अब दोस्तों यह सारा हर्मोनियम पर पेर हैं त्यार है कोई दिक्कत नहीं है अब यह सिंगल होगा अब डबल हो गया तो यह पैसलेट हो जाती है अब देख यह जैसे अब अलग सा बज़रा है तो अब यह ऐसे प्रावलम दूर होगी क्योंकि हमने इसको सफाई की है ज्यादा कई बटन भीड़ते हैं यहां यह लूज होजेगा अब यह कहीं नहीं अड़ेगा आख इस करने का तरीका उपको ध्यान रखे कि कभी भी अर्मोन्य गढ़ियर दूप भी ने होतना कि बाजय का रण झाते और यह यह जो पैलो होता है हमेशा को ली की piace कर लिदा यह है करके तो यह ऐसे हर्मोनियम ठीक करने का तरीका है उसके बाद दोस्तों यह क्या होता है इने ग्राम बोलते यह हर्मोनियम में आता अगर यह सारे बंद कर दो तो बहुत कम बज़ रहा है? अभी ये बंसी टोन में बजाए अगर zar 6 तो ये मेल फीमिल बनता है आक बासमेल बन गया अभी बाजा पुरा फूल गया वासमेल का तो कल तो हर मुझा अच्छे डंक सी तो वास्मेल हर्मोनियम था स्कून स्वाइसा है और आम तोर पर जो बाजा ठीक करने के तरकीब बताई है उम्हीद करता हूं कि आप अपने घर में यह पैंतरा ना ही अपना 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 यह पता लगे कि पूरा हर्मोनियम खोल के बाट जो ठीक करना ना है अगर किसी को दोस्तों नहीं समझाता तो उसको अकैडमी ले आओ हर्मोनियम को ताकि मैं अच्छे डंग से मलवाव को ठीक करना सिखा सकते हैं और यह तो ना वर्टसप कॉलिंग से आएगा ना तो यह आपको वीडियो से स समझाएगी पर फिर भी समझाने की कोशिश किया उमीद करता हूं आपको मेरी कोशिश पसंद आएगी मेरे चैनल को सब्सक्राइब शेयर लाइक कमेंट जुरूर करें जाते हैं थे ठैंक यू नमस्कार जहें झाल सुरूर क जो करना करती है धुम झाल संद करता हुज झाल जाते हैं आएगी मेरे और आएगो कि कर दो शाया है रही है में की को वीडियोर